Ayodhya ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा धूमधाम से पूरी हो चुकी है। इस महोत्सव में देश के कोने कोने से लोग पहुँचे थे। अरबपति से लेकर बॉलीवुड हस्तियाँ तक ayodhya ram mandir प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल हुई थी। देश के सबसे अमीर कारोबारी मुकेश अंबानी अपने पूरे परिवार के साथ इस समारोह में मौजूद हुए थे। राम मंदिर के लिए अरबपतियों से लेकर देश के अन्य दिग्गजों ने भी अपना अपना सहयोग दिया। किसी ने करोड़ों रुपए दान दिए तो किसी ने सैकड़ों किलो सोना दान किया। आइए आपको बताते हैं कि आखिर किसने मंदिर को कितना दान दिया। पटना के महावीर की ओर से ayodhya में राम मंदिर के लिए 10 करोड़ रुपए दान दिया गया। महावीर मंदिर ने साल 2020, 21, 22, 23 और साल 2024 में राम मंदिर के लिए दो दो करोड़ रुपए करके इस मंदिर को 10 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का दान दिया है। इतना ही नहीं, पटना के महावीर की ओर से सोने का तीर धनुष भी भेंट किया गया है। वहीं व्यक्तिगत दान की अगर बात करें तो भव्य राम मंदिर बनाने के लिए अब तक सबसे ज्यादा दान अधिकतम गुरु और कथावाचक मोरारी बापू ने दिया है। इन्होंने राम मंदिर के लिए 11.3 करोड़ रुपए का दान दिया है। वहीं राम मंदिर के लिए गुजरात के हीरा कारोबारी गोविंद भाई ने 11 करोड़ का दान दिया है। मुकेश अंबानी परिवार की बात करें तो मुकेश अंबानी परिवार की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि मुकेश अंबानी ने अपने परिवार के सदस्यों के साथ राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट को दो दशमलव इक्यावन करोड़ का दान दिया है। बता दें कि 22 जनवरी को मुकेश अंबानी के साथ पत्नी नीता अंबानी, बेटी ईशा और दामाद आनंद, इतना ही नहीं उनका पूरा परिवार ayodhya में पहुँचा था। ये भी दावा है कि सूरत के कारोबारी ने अब तक राम मंदिर के लिए सबसे ज्यादा दान दिया है। हीरा कारोबारी दिलीप कुमार लाखी ने 101 किलो सोने का दान दिया है। इसकी कीमत अट्ठासठ करोड़ रुपए आंकी जा रही है। ये भी बताया जा रहा है कि इस सोने का उपयोग दरवाजे, त्रिशूल और डमरू में किया गया है। सूरत कारोबारी मुकेश पाटिल ने भगवान राम की मूर्ति के लिए 11 करोड़ का स्वर्ण मुकुट उपहार में दिया है, जो कीमती पत्थरों से जड़ा हुआ है। इसका वजन 6 किलोग्राम है। इसमें 4 किलो सोना है, जबकि हीरा और अन्य कीमती पत्थर भी इसमें जड़े हुए हैं। अरबपति गौतम अडानी की अगर दान की जानकारी आपको दे तो एक रिपोर्ट के मुताबिक अडानी ग्रुप ने कंपनी अडानी विल्मर ने फॉर्चूनर ब्रांड के साथ प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए प्रसाद तैयार किया है। इसके अलावा गौतम अडानी ने कहा है कि अडानी ग्रुप इंडोलॉजी में 14 छात्रों की पीएचडी को परियोजित भी करेगी।